जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि जोन वाइज टोटल फॉर्म कहाँ से कितने फिलअप किए गए हैं दो अप्रैल तक। लास्ट डेट हो चुकी है इकतीस मार्च। उसके बाद आपको मैं बताऊंगा कि किस जोन से कितने फॉर्म लगे हैं, इसकी जानकारी आपको इस वीडियो में पूरे में देखने को मिलेगी। अगर इसी तरीके के अगर और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe करना नहीं भूलें और जो हमारे चैनल के ऊपर पहली बार वीडियो देख रहे हैं वो हमारे चैनल को subscribe कर लें और साथ ही घंटे का बटन भी दबा लें ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो सीखो में। जी हाँ दोस्तों, मैं आप सभी का एक बार तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि आपके विश्वास और आपकी बदौलत हमारा जो यूट्यूब चैनल का जो परिवार है वो इक्कीस हज़ार लोगों का हो चुका है, इक्कीस के भी लोगों का हो चुका है। ये तभी संभव हुआ है जब आप लोगों का साथ और आप लोगों का विश्वास इस चैनल के ऊपर था। तो मैं आप सभी का एक बार फिर से तहे दिल से शुक्रिया अदा, धन्यवाद करना चाहता हूँ और आशा करता हूँ कि आगे भी आप इसी तरीके से हमारे चैनल के साथ जुड़े रहेंगे और मैं भी आपके लिए और भी बेहतर बेहतर बहुत ही अच्छे वीडियो लेके आऊँगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, railway group D final registration पूरे हो चुके हैं। रेलवे ग्रुप डी की रजिस्ट्रेशन की सीमा समाप्त हो चुकी है। तीस अप्रैल, तीस मार्च 2018 थी लास्ट डेट और आज जो तारीख है आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होगी दो अप्रैल, ऊपर भी देख सकते हैं दो अप्रैल 2018 हो चुकी है। तो मैं आज आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ कि आप किस जोन से कितने फॉर्म लगे हैं और कितने स्टूडेंटों पे कितनी पोस्ट आ रही है। तो सबसे पहले कोलकाता की बता रहा हूँ। कोलकाता में जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है तेरह लाख तिहत्तर हज़ार लगे हैं, कुल फॉर्म लगे हैं और पाँच सौ नब्बे स्टूडेंट्स के ऊपर एक पोस्ट आ रही है। पाँच सौ नब्बे स्टूडेंट एग्जाम देंगे, उसमें एक जने को पोस्ट मिलेगी। टोटल पोस्ट कितनी थी? तेईस सौ सड़सठ। सेकंड नंबर पे आता है गुवाहाटी। पिछले बार गुवाहाटी की कम गई थी, इस बार गुवाहाटी भी की कट ऑफ है वो ज़्यादा जाने वाली है। इसमें टोटल फॉर्म कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं? दस लाख साठ हज़ार और स्टूडेंट चार सौ ग्यारह स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट। टोटल पोस्ट इसके अंदर पच्चीस सौ सतहत्तर थी। तीसरे नंबर पे आता है चेन्नई। चेन्नई भी पीछे नहीं है, चेन्नई में भी तेरह लाख तिहत्तर हज़ार रजिस्ट्रेशन फॉर्म लग चुके हैं, लगे हैं टोटल और चार सौ सात स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट आ रही है और टोटल पोस्ट थी उनतीस सौ उन्यासी। तो दोस्तों चेन्नई में भी जो कट ऑफ है वो कम नहीं जाने वाली है। चौथे नंबर पे आता है भुवनेश्वर। भुवनेश्वर में पाँच लाख अस्सी हज़ार रजिस्ट्रेशन फॉर्म लगे हैं और इसमें जो पर स्टूडेंट पोस्ट है वो तीन सौ अठहत्तर स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट है।
बताई जा रही है। टोटल पोस्ट इसमें पंद्रह सौ बत्तीस थी। पाँचवें नंबर पे आता है इलाहाबाद। इलाहाबाद में सत्रह लाख सत्तर हज़ार पोस्ट रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं, जिसमें तीन सौ इकहत्तर स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट आ रही है। टोटल फॉर्म, टोटल पोस्ट कितनी थी? सैंतालीस सौ बासठ। छठे नंबर पे आता है चंडीगढ़। चंडीगढ़ में सत्ताईस लाख और पिचहत्तर हज़ार फॉर्म लग चुके हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, क्योंकि इसमें जो वैकेंसी थी वो भी ज़्यादा थी, अठहत्तर सौ बत्तीस, तो इसमें जो पर स्टूडेंट पोस्ट है वो तीन सौ चौवन है। तीन सौ चौवन स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट। इसके बाद आता है सातवें नंबर पे मुंबई। मुंबई में सोलह लाख दस हज़ार रजिस्ट्रेशन फॉर्म लग चुके हैं और तीन सौ अड़तालीस स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट आ रही है। इसमें टोटल वैकेंसी थी छियालीस सौ पच्चीस। आठवें नंबर पे आता है बेंगलुरु। इसमें सात लाख साठ हज़ार रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं और तीन सौ इकतीस स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट आ रही है और टोटल पोस्ट बाईस सौ तिरानवे थी। सिकंदराबाद में भी बीस लाख पचानवे हज़ार रजिस्ट्रेशन हुए हैं टोटल और तीन सौ इक्कीस स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट आ रही है। टोटल पोस्ट कितनी थी? पच्चीस सौ, वो सॉरी, पैंसठ सौ तेईस। दसवें नंबर पे आ रहा है बिलासपुर। बिलासपुर में तीन लाख इकहत्तर हज़ार ही फॉर्म लगे हैं, लेकिन इसमें जो पोस्ट थी वो ग्यारह सौ उनसठ ही थी। इसमें भी पर स्टूडेंट पोस्ट आ रही है तीन सौ उन्नीस स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट। भोपाल में कुल रजिस्ट्रेशन फॉर्म हुए हैं दस लाख पचहत्तर हज़ार। इसमें भी तीन सौ पाँच स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट आ रही है। टोटल वैकेंसी थी इसमें पैंतीस सौ बाईस। बारहवें नंबर पे आ रहा है गोरखपुर। गोरखपुर में नौ लाख पचानवे हज़ार फॉर्म लगे हैं और इसका जो कंपटीशन है वो थोड़ा कम है, दो सौ पचानवे स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट। टोटल पोस्ट थी इसमें तैंतीस सौ अट्ठासी। तेरहवें नंबर पे आता है रांची। रांची में तेरह लाख तिहत्तर हज़ार फॉर्म लगे हैं। इसका जो कंपटीशन है वो दो सौ नवासी पोस्ट के ऊपर, दो सौ नवासी स्टूडेंट के ऊपर एक पोस्ट आ रही है। इसमें पच्चीस सौ पच्चीस पोस्ट थी टोटल। चौदहवें नंबर पे आता है अजमेर। अजमेर में बारह लाख निन्यानवे हज़ार फॉर्म लग चुके हैं, लेकिन दोस्तों इसमें पोस्ट भी सैंतालीस सौ पचपन थी। इस कारण इसमें पर स्टूडेंट पर पोस्ट के ऊपर दो सौ तिहत्तर स्टूडेंट एग्जाम देंगे। इसके बाद अहमदाबाद। अहमदाबाद में सत्रह लाख सत्तर हज़ार रजिस्ट्रेशन फॉर्म हुए हैं। यहाँ से आपका चांस बनता है। यहाँ पर जो कंपटीशन है वो दो सौ इकतालीस स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट आ रही है, क्योंकि इसमें वैकेंसी सबसे ज़्यादा है छः हज़ार सत्तासी। इसके बाद अगर आपने पटना से फॉर्म लगाया है तो आपके लिए बहुत ही खुशी की बात है। पटना से फॉर्म कितने लगे हैं? बारह लाख अस्सी हज़ार। और इसमें पोस्ट कितनी थी?
पाँच हज़ार नौ सौ इक्यासी। इसमें जो कंपटीशन वो रहने वाला है एक सौ तिरासी स्टूडेंटों के ऊपर एक पोस्ट। जी हाँ दोस्तों, ये नौकरी आपको बिल्कुल मिल सकती है। अगर आपने पटना से फॉर्म लगाया और आपने अगर थोड़ी बहुत तैयारी कर ली तो आप बिल्कुल सेल्फी लेने लायक बन सकते हैं। इसी तरीके के और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Phle Dekho Phle Sikho को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, subscribe करें और ये जो जानकारी है अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Phle Dekho Phle Sikho को subscribe करना और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिए दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।